सो हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो पार्ट में हम कवर यूपीएससी प्रीलिम्स और पीसीएस प्रीलिम्स में आते रहते हैं क्वेश्चन जी जीएम क्रॉप्स के ऊपर। उसके बाद हम देख लेते हैं जीनोम अनुक्रमण, जीनोम जीनोम सीक्वेंसिंग क्या होती है, किस तरीके से हम जीनोम की सीक्वेंसिंग करते हैं, उसके डाटा। अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियाँ न्यूज क्या है, जीव पीड़कनाशी मतलब कि बायोपेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड्स होते हैं लेकिन ये जैव पीड़कनाशी है मतलब बायोपेस्टिसाइड्स हैं। राष्ट्रीय बायोमेडिकल संसाधन स्वदेशीकरण कंसोर्टियम, राष्ट्रीय बायोमेडिकल संसाधन स्वदेशीकरण मतलब national biomedical resource indigenisation consortium NBRIC का स्थापना हुई है या इस पे कुछ कार्य हुआ है, इसे फंड दिया गया है, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो ये जैव, चलिए शुरू करते हैं। जैव प्रौद्योगिकी, बायोटेक्नोलॉजी, डीएनए प्रौद्योगिकी विनियमन विधेयक 2019 प्रयोग और लागू होना, DNA technology use and application regulation bill. तो हम लोगों को डीएनए ज़्यादातर मूवीज़ में कहाँ पर याद रहता है कि किसी बच्चे के बाप का पता लगाना हो तो डीएनए टेक डीएनए का यूज़ किया जाता है, इसके डीएनए चेक कीजिए, है ना। और ज़्यादातर सीबीआई जो होता है ना, सीआईडी आता है, तो उसमें भी कहते हैं डीएनए इसका चेक करवाओ या ऐसा कुछ, है ना। तो DNA technology use and application regulation bill आया है। इस बिल में बताया गया होगा कि कैसे इसको यूज़ करना है और कैसे इसका यूज़ नहीं करना है, प्रयोग और लागू कैसे होना है। तो सुर्खियों में क्यों है देख लीजिए। विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर संसदीय स्थायी समिति, संसद की एक स्थायी समिति है, पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी है। डीएनए प्रौद्योगिकी प्रयोग और लागू विनियम विधेयक 2019 के कुछ प्रावधानों पर चिंता व्यक्त की है। तो पहले तो लाया गया, टेबल किया गया, पर जो विधेयक स्थायी समिति थी संसदीय, उसने कुछ चिंता व्यक्त की कुछ प्रावधानों पर। देख लेते हैं क्या, डी ऑक्सीराइबो न्यूक्लिक अम्ल, डी ऑक्सीराइबो न्यूक्लिक अम्ल, ये तो डीएनए की फुल फॉर्म हो गई, और राइबो न्यूक्लिक राइबो न्यूक्लिक अम्ल आरएनए के बारे में। ये नाभिकीय अम्लों के दो प्रमुख प्रकार हैं जो संपूर्ण जीवन से संबंधित आनुवांशिक जानकारी के भंडारण तथा आकलन के लिए उत्तरदायी होते हैं। मतलब आप पूरे जीवन में किसी भी बॉडी में क्या चेंजेस हुए या क्या रोग लगे या क्या नहीं लगे, वो पूरा जो जानकारी होती है कोडिंग के रूप में इन डीएनए और आरएनए में स्टोर्ड रहती है। आरएनए के तीन प्रकार होते हैं, डीएनए के प्रकार होते हैं और आरएनए के तीन प्रकार होते हैं। पहला होता है दूत आरएनए, मैसेंजर आरएनए जिसे कहते हैं एमआरएनए। मुख्यतः आनुवांशिक कोड की प्रतिलिपि का निर्माण करते हैं, जो आनुवांशिक कोड होता है उसकी कॉपी को तैयार करते हैं तथा इस प्रतिलिपि प्रक्रिया को ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। क्या कहते हैं? ट्रांसक्रिप्शन।
ट्रांसक्रिप्शन मतलब कि कॉपी करते हैं, जो भी कोड होता है, जो भी एक होती है, इसको कॉपी करते हैं। प्रतिलेखन कहा जाता है। दूत आरएनए द्वारा इन प्रतियों को राइबोसोम में पहुँचाया जाता है। राइबोसोम में पहुँचाया, जो इस कोड की मदद से प्रोटीन के उत्पादन को सुनिश्चित करने वाले कोशिकीय कारखाने के रूप में कार्य करता है। तो इस कोड की मदद से जो एमआरएनए के ट्रांसक्रिप्शन मिले हैं, इस कोड की सहायता से प्रोटीन के उत्पादन को सुनिश्चित करता है। और ये कोशिकीय कारखाना <clears throat> ये रसोई है हमारे सेल्स का, राइबोसोम। अंतरण आरएनए, ट्रांसफ़र आरएनए, टीआरएनए क्या कहते हैं? एमआरएनए द्वारा प्रस्तुत कूटबद्ध निर्देशों, जो भी हमारे कोडेड डायरेक्शंस होते हैं कि प्रतिक्रिया में इन प्रोटीन कारखानों में अमीनो अम्ल मौलिक प्रोटीन निर्माण खंड सृजन में मदद करते हैं। निर्माण खंड के सृजन में मदद करते हैं, मतलब ब्लॉक्स का निर्माण करते हैं। इस प्रोटीन निर्माण की प्रक्रिया को स्थानांतरण कहा जाता है। तो यही स्थानांतरण है। ये जो ब्लॉक का निर्माण हो रहा है, निर्माण खंड के सृजन में मदद हो रही है, मौलिक प्रोटीन का जो निर्माण खंड हो रहा है ना, इसी को ही स्थानांतरण कहा जाता है। राइबोसोमल आरएनए, आर आरएनए क्या है? राइबोसोम कारखाने का एक घटक है जो प्रोटीन उत्पादन के लिए आवश्यक होता है। तो राइबोसोम क्या एक घटक है। तो इस तरीके से हमने तीन चीजें पढ़ ली हैं, एमआरएनए, टीआरएनए और आरआरएनए। हम्म इस तरीके से आप देख सकते हैं आरएनए जो होता है राइबो न्यूक्लिक एसिड, इसमें स्ट्रेंथ एक ही होती है, ये एक ही धागा होता है, और इसमें ये डंडे चार होते हैं, इनकी भी अलग अलग नाम होते हैं ना, जिसमें क्या क्या नाम होता है इनका, साइटोसिन होता है, ये ब्लू वाला जो है वो साइटोसिन है, फिर पिंक वाला ये वाला जो है इसे ग्वानिन कहेंगे, और फिर ये रेड वाला इसे क्या कहेंगे, एडेनिन कहेंगे, जिसका फॉर्मूला ये है। और यूरेसिल, ये ग्रीन वाला जो है डंडा, इसे क्या कहेंगे, यूरेसिल। <clears throat> तो आरएनए में और डीएनए दोनों में ही ये लगे होते हैं ना, लेकिन कुछ सीक्वेंस में लगे होते हैं, साइटोसिन, ग्वानिन, एडेनिन और यूरेसिल। इधर भी वही है, साइटोसिन, ग्वानिन, एडेनिन और थाइमीन। इधर क्या होता है, थाइमीन होता है ग्रीन वाले में। चलिए, और ये क्या होते हैं, ये जो हमारे होते हैं ये न्यूक्लियो बेसेस होते हैं, इन्हें क्या कहते हैं हम, न्यूक्लियो बेसेस कहते हैं। और ये क्या होता है हमारा, ये हेलिक्स ऑफ शुगर फॉस्फेट होता है। ये हेलिक्स ऑफ, ये हेलिक्स है ना, हेलिक्स के टाइप में है, और ये ऑफ शुगर फॉस्फेट, जितने भी शुगर फॉस्फेट हैं उनको ये निरूपित करता है, बताता है। मतलब ये सुफर, शुगर फॉस्फेट से ही बना हुआ हेलिक्स है।
चलिए तो डीएनए में आप याद रखेंगे कि दो हेलिक्स होते हैं, इसमें एक ही हेलिक्स होता है। अब आरएनए और डीएनए में डिफरेंस देख लेते हैं तो आरएनए वस्तुतः डीएनए के भीतर निहित आनुवांशिक जानकारी को प्रोटीन उत्पादन के लिए उपयोग किया जाने वाला प्रारूप में परिवर्तित करता है है ना? जो जानकारी का प्रोटीन है उत्पादन के लिए प्रारूप में परिवर्तित करता है, फिर इसे राइबोसोमल प्रोटीन कारखाने में पहुंचाता है। डीएनए आनुवांशिक सूचना की प्रतिलिपि बनाता है और उन्हें संग्रहित करता है या प्रतिकृति या प्रतिकृति मतलब कॉपी किसी जीव के भीतर निहित सभी आनुवांशिक सूचनाओं की एक ब्लूप्रिंट होती है है ना? जो भी उसकी सूचना है, कैसे उसकी हड्डी बनी, कैसे उसने एक रोग से लड़ने के लिए क्षमता एक्वायर की, है ना? ये सारी जो डिटेल होती है उसके डीएनए में होती है। यह मनुष्य और लगभग सभी जीवों में एक आनुवांशिक तत्व होता है डीएनए। हम्म आरएनए केवल एक रज्जु स्ट्रैंड होता है, एक स्ट्रैंड होता है, जैसे आपने देखा एक हेलिक्स होता है, लेकिन डीएनए की तरह या न्यूक्लियोटाइड्स से बना होता है। डीएनए दो रज्जुक से निर्मित एक द्विखंडली वक्राकार संरचना होती है ना, आपने ऐसे देखा ना, दो वक्राकार रचनाएँ होती हैं। आरएनए में राइबोस शर्करा वाले अणु होते हैं, राइबोस शर्करा जो हाइड्रोक्सिल परिवर्तनों से रहित होते हैं, और डीएनए में डीऑक्सीराइबोस के रूप में शर्करा उपलब्ध होती है, उपस्थित होती है, जिसमें आरएनए के राइबोसोम की तुलना में एक कम हाइड्रोक्सिल समूह शामिल होता है। अब ये जो विधेयक पारित हुआ है इसके कुछ प्रावधान हैं, इनको हम देख लेते हैं कि विधेयक के क्या प्रावधान दिए गए हैं। तो इस विधेयक के प्रमुख प्रावधान हैं कि यह कतिपय व्यक्तियों की पहचान स्थापित करने के लिए डीएनए प्रौद्योगिकी के उपयोग की विनियमन हेतु प्रावधान करता है। मतलब व्यक्तियों का पहचान होगी इससे कि जैसे कई सारी बॉडीज कहीं पड़ी हैं या आर्मी मैन की हैं या सिविलियंस की हैं, तो उनका डीएनए निकाल के पहचान की जाएगी कि ये लोग कौन थे। अब डीएनए की पहचान तभी हो पाएगी जब उनका पहले से ही डीएनए सीक्वेंसिंग करके स्टोर किया गया हो कि ये डीएनए इस व्यक्ति का है, तभी तो उसकी मैचिंग हो सकती है, पहचान कैसे होगी। तो डीएनए परीक्षण की अनुमति केवल विधेयक की अनुसूची में सूचीबद्ध मामलों के संबंध में है। भारतीय दंड संहिता 1860 के अंतर्गत अपराधों के मामले में, पैतृक संबंध विवाद, मातृत्व और पितृत्व जैसे दीवानी मामलों में, है ना, वही हमने बताया था कि बच्चा पहचानना है तो ये डीएनए की टेक्नोलॉजी का यूज होगा। और आईपीसी, मान लीजिए कोई चेहरा बदल के एक ने कत्ल किया, उसके बाद उसने चेहरा बदल लिया, तो हम उसके डीएनए से पहचान जाएँगे कि ये वही व्यक्ति है। फिर वैयक्तिक इंडिविजुअल पहचान स्थापित करने के लिए अलग अलग हैं कि नहीं है। विधेयक के प्रावधानों के अनुसार डीएनए नमूने के संग्रहण के लिए सहमति आवश्यक है। डीएनए नमूने के संग्रहण के लिए सहमति आवश्यक है।
है ना? कि मान लीजिए अब भाई लोगों की पहचान करनी तो उनके उनके पहले डीएनए के सीक्वेंस जो है सबमिट करने पड़ेंगे, स्टोर करने पड़ेंगे, तभी तो पहचान हो पाएगी। एक डेटाबेस बनाना पड़ेगा पूरी कंट्री का, तो उसके लिए व्यक्ति की सहमति आवश्यक है, व्यक्ति शायद ना देना चाहे। तो गिरफ्तार व्यक्तियों के लिए यदि किसी अपराध के लिए सात वर्ष से कम की सजा का प्रावधान है तो अधिकारियों को गिरफ्तार व्यक्तियों से लिखित सहमति प्राप्त करना अनिवार्य है। मतलब कि अगर वो सात साल से कम की सजा पा रहा है तो वो डीएनए देने पर वो लिखित सहमति प्राप्त, मतलब लिखित में देगा अधिकारियों को, तभी वो उसका डीएनए ले सकते हैं, है ना। अगर सात साल से अधिक है तो जो गिरफ्तार करने वाले अधिकारी हैं वो अपने आप से उसका डीएनए ले लेंगे। जैसे फोटोज लेते हैं लेफ्ट साइड, है ना। यदि किसी अपराध के लिए सात वर्ष से अधिक कारावास का मृत्युदंड का प्रावधान है तो सहमति की आवश्यकता नहीं होती, मतलब उसका डीएनए का सीक्वेंस ले लिया जाता है। एक राष्ट्रीय डीएनए डेटा बैंक, क्षेत्रीय डीएनए डेटा बैंकों की स्थापना। भाई ये तो हमने बताया कि लोगों की पहचान कैसे होगी, पहले डीएनए डेटा बैंक होना चाहिए कि ये फलाना डीएनए इसका है, इसका है, इसका है ना। Potential benefits of DNA technology, इसकी बेनिफिट्स क्या हो सकती हैं, पोटेंशियल बेनिफिट्स। तो जस्टिस डिलीवरी होगी, है ना, लोगों को जस्टिस मिल पाएगा हेल्थ इश्यूज में, एग्रीकल्चर में, इंडस्ट्रीज में एंड अदर्स में। तो सबसे पहले देख लेते हैं apprehend repeat offenders of heinous crime, apprehend repeat offenders of heinous crime such as rape and murder. अब रेप मर्डर करके वो चेहरा बदल के भाग जाए तो इसमें वो डीएनए टेक्नोलॉजी से पकड़ा जा सकता है। एक्सपेडिट डिलीवरी ऑफ जस्टिस, तुरंत जो डिलीवरी की है, मतलब जस्टिस की डिलीवरी जो है वो तुरंत होगी। Reducing wrongful convictions and enhancing accuracy of investigation authorities. भाई इन मान लीजिए किसी को कोई आदमी क्राइम करता है या बहुत सारा पैसा इकट्ठा करके भाग जाता है विदेश और अपनी लाश के लिए वो किसी दूसरे की लाश पे तेजाब छिड़क के चला जाता है ना, तो दिखाते हैं कि वो भाई वो आदमी तो मर गया, लेकिन वो किसी और दूसरे की बॉडी को डाल के गया होता है। तो इस तरीके से डीएनए टेक्नोलॉजी के थ्रू उसको उसको पता लगाया जा सकता है। To help diagnose genetic diseases, genetic diseases को पता करने के लिए डीएनए टेक्नोलॉजी मदद करेगी। न्यू वैक्सीन डेवलपमेंट के लिए पता करेगी, है ना, मदद करेगी। To identify pathogens, identify biological remains in archaeological digs and trace disease outbreaks. To develop genetically transform plants, है ना, जेनेटिकली ट्रांसफॉर्म प्लांट्स के लिए भी ये मदद करेगी एग्रीकल्चर में। इंडस्ट्रीज में for production of chemical compounds and commercial importance के लिए भी टेक्नोलॉजी मदद करेगी। Identifying missing persons and unidentified deceased person, है ना, जो भी धोखाधड़ी वाले पर्सन हैं उनको भी, मिसिंग पर्सन को भी ये ढूंढ सकेगी। चलिए, तो इस पार्ट में हमने देख लिया है आरएनए और डीएनए में अंतर भी देख लिया है और आरएनए की तीन टाइप्स होते हैं, एमआरएनए, टीआरएनए और आरआरएनए। आरआरएनए का उपयोग क्या होता है? ये राइबोसोम कारखाने का एक घटक है आरआरएनए। राइबोसोमल आरएनए होता है, ये राइबोसोम कारखाने का एक घटक है, प्रोटीन उत्पादन के लिए आवश्यक है। और टीआरएनए एक कूटबंध निर्देशन के प्रतिक्रिया में प्रोटीन कारखाने के लिए अमीनो अम्ल प्रोटीन निर्माण खंड के सृजन में मदद करते हैं। मतलब ये अमीनो अम्ल प्रोटीन के मदद करते हैं ट्रांसफ़र आरएनए स्थानांतरण कहा जाता है। और एमआरएनए क्या है? ये ट्रांसक्रिप्शन करते हैं। जो भी कोड होता है अनुवांशिक कोड की प्रतिलिपि का निर्माण करते हैं, इस प्रतिलिपि को ट्रांसफ़र, तो अनुवांशिक कोड की प्रतिलिपि का निर्माण करते हैं एमआरएनए। ये ट्रांस एमआरएनए, टीआरएनए, आरएनए आपको याद हो गया होगा, इतनी बार हमने रिवाइज किया है। और अगर ये पूछ लिया जाए कि देखिए कौन कौन से होते हैं, साइटोसिन होता है, ग्वानिन होता है, साइटोसिन, ग्वानिन, एडेनिन और थाइमिन इधर होता है। और आरएनए में जिसमें सिंगल स्ट्रेन है उसमें यूरेसिल होता है। बाकी साइटोनिन, ग्वानिन और एडेनिन यूरेसिल सेम है। साइटोनिन, ग्वानिन, एडेनिन और यूरेसिल, ये तो कगाऊ जो है आरएनए में है। और इसमें क्या है, साइटोनिन, ग्वानिन, एडेनिन और थाइमिन है ना, एडेनिन और थाइमिन। सीजेड जो है ये डीएनए में है। इस तरीके से हमने ये पूरा टॉपिक याद कर लिया है। तो हमने क्या पढ़ लिया, DNA technology application Regualation Bill 2019। धन्यवाद।